आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर की ओर से यह कक्षा पाँच के लिए हिंदी विषय में चौथे पाठ का वीडियो है। आगे वाले वीडियो में अपन ने आदि गीत के बारे में उसका भावार्थ समझा और आधे गीत के बारे में अब समझेंगे। पाठ का नाम है त्योहारों का देश। त्योहारों का देश किसे कहा गया है? अपने भारत देश को, क्योंकि इसमें प्रत्येक दिन, प्रत्येक माह कोई न कोई त्यौहार ज़रूर मनाया जाता है। काफ़ी त्योहारों के बारे में इसमें बताया गया है। अब देखेंगे अपन पेज नंबर सत्रह पर, भाईचारे का संदेशा ले ईद मुबारक आती है, मीठी खीर सिवैयाँ सबके मन को भाती है। अब त्यौहार है, दूसरे धर्मों के भी त्यौहार अपने देश में मनाए जाते हैं। उसमें है मुसलमानों का त्यौहार है, मोहम्मडन्स लोग मनाते हैं इसको, उसका नाम है ईद। ईद के दिन ये मुसलमान भाई है, वह एक दूसरे के गले मिलते हैं और नमाज़ पढ़ते हैं और इनके घर पर खीर सेवैयाँ वगैरह ऐसी कुछ मीठे व्यंजन बनाए जाते हैं जो बड़े शौक़ से और भाईचारे का संदेश देते हुए खाए जाते हैं। फिर है खेल खिलौने पाते बच्चे क्रिसमस के उपहार है, त्योहारों का देश हमारा, हमको इससे प्यार है। ईसाइयों का त्यौहार है, सभी धर्मों के त्यौहार है अपने देश में मनाए जाते हैं। तो ईसाई धर्म है जो अंग्रेज़ों का, इनके धर्म का प्रमुख त्यौहार है क्रिसमस। क्रिसमस हर वर्ष 25 दिसंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर को। तो इसमें क्रिसमस में बच्चों को खिलौने दिए जाते हैं, मिठाई दी जाती है। सांता पॉल आता है और वह बच्चों को मिठाई और खिलौने देकर जाता है और बच्चों के चेहरे पर जो खुशी होती है उसको वह महसूस करता है, इसलिए इस त्यौहार को मनाया जाता है। त्योहारों का देश हमारा, हमको इससे प्यार है। फिर त्यौहार आता है लोकतंत्र की झांकी ले 26 जनवरी आती है। 26 जनवरी यानी जिसको कहते हैं अपन गणतंत्र दिवस।
लोकतंत्र यानी लोगों का शासन। लोकतंत्र का अर्थ क्या है? लोगों का शासन, जिसमें जिस देश में शासन करने वाले लोग ही हो या लोगों के द्वारा भेजे गए प्रतिनिधि, चुने गए प्रतिनिधियों द्वारा शासन किया जाता हो, उनको कहते हैं लोकतंत्र, उस देश के शासन को कहते हैं। यह मनाया जाता है अपने देश में 26 जनवरी, यानी इस दिन 26 जनवरी के दिन अपने देश में संविधान लागू हुआ था। अपने देश का संविधान लागू हुआ 26 जनवरी। इसी की याद में अपन हर वर्ष अपना देश गणतंत्र बना था। लोकतंत्र की जो झलक इस दिन अपन को महसूस करवाई जाती है यह। बासंती फूलों की खुशबू झोली में भर जाती है। बसंत ऋतु में आपने देखा होगा, पत्ते हैं, वह पेड़ों के पत्ते गिर जाते हैं और नए फूल उन पेड़ों पर नज़र आते हैं और उनकी खुशबू है, अपन महसूस कर सकते हैं। तो इस प्रकार कहा गया है बासंती फूलों की खुशबू झोली में भर जाती है। होली में डफ, ढोल मंजीरे। मार्च में आपने देखा होगा, होली मनाते हैं अपन। होली में एक दूसरे को रंग लगाते हैं। होली का त्यौहार बहुत ही रंगों वाला त्यौहार होता है, बहुत खुशियों वाला त्यौहार होता है। बड़े शौक से मनाते हैं लोग। ढोल बजाते हैं, डफ और मंजीरे के साथ में गीत गाते हैं। इस प्रकार अपने देश में कई त्यौहार मनाए जाते हैं और सभी धर्मों के त्यौहार मनाए जाते हैं। त्योहारों का देश हमारा, हमको इससे प्यार है। ऐसे देश से हमको इससे प्यार है। अब अपन देखेंगे इसके अभ्यास कार्य में कुछ प्रश्न हैं। शब्दार्थ में आपने देख लिया, हुलसना यानी प्रसन्न होना, गाथा यानी कहानी, खुशबू यानी सुगंध, मल्हार यानी वर्षा ऋतु में गाया जाने वाला एक राग जो गीत का होता है वह, रसधार रस की धार। उच्चारण शब्द देख देखेंगे, लोकतंत्र, बासंती, मल्हार, त्योहार, तमाशे, मुबारक, क्रिसमस। सोचे बताए में पहला प्रश्न है, त्योहारों का देश किसे कहते हैं? भारत देश को त्योहारों का देश कहते हैं, क्योंकि भारत में कई त्योहार मनाए जाते हैं। आज़ादी के दिन तिरंगा किस बात की याद दिलाता है? आज़ादी के दिन तिरंगा वीर शहीदों की याद दिलाता है। गणतंत्र दिवस गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? अभी मैंने बताया 26 जनवरी को, हर वर्ष 26 जनवरी को अपने देश में गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। फिर लिखे में है रिक्त स्थान, आगे की जो पंक्तियाँ हैं गीत की उसको देखकर आप, कविता की उसको देखकर इसको पूर्ण करना है। फिर है सही उत्तर क्रमाक्षर में, यानी चार दिए हुए हैं, उसमें से एक सही है, उसका जो अ ब स द है वह लिखना है। पंद्रह अगस्त कब मनाया जाता है? महिला दिवस, शिक्षक दिवस, आज़ादी का दिवस या बाल दिवस? आज़ादी का दिवस कहते हैं उसको। स लोकतंत्र की झांकी लेकर आती है छब्बीस जनवरी, अभी बताया छब्बीस जनवरी। राखी का त्यौहार कैसे मनाया जाता है? राखी का त्यौहार अपन ने श्रावण मास की पूर्णिमा को अभी मनाया था, उसी प्रकार श्रावण मास की पूर्णिमा को यह त्यौहार मनाया जाता है। बहन है वह भाई की राखी पर, कलाई पर वह राखी बांधती है, रक्षा सूत्र बांधती है और भाई से अपनी रक्षा का वचन मांगती है और भाई उसको कुछ उपहार देता है। इस प्रकार राखी का त्यौहार मनाया जाता है। क्रिसमस पर क्या उपहार मिलते हैं? क्रिसमस पर खेल खिलौने और मिठाई उपहार में मिलते हैं। इस प्रकार अपन अगले वीडियो में इसके कुछ बचे हुए प्रश्न हैं उनको देखेंगे। और जो ये प्रश्न है, शब्दार्थ है, उच्चारण शब्द है, रिक्त स्थान है, क्रमाक्षर वाले प्रश्न हैं, इनको आप अपनी कॉपी में करेंगे, ऐसी मेरी आशा है आपसे। धन्यवाद।